क्या है केले के वेफर बनाने का बिजनस केले के वेफर यानि की केले से बने चिप्स आलू के चिप्स के तरह ही अब लोग केले के चिप्स का भी सेवन करने लगे हैं यहीं कारण है कि केले का व्यापार अच्छी खासी राशी कमाने का बिजनस है इसमें सबसे अच्छी चीज है कि इस काम को आप कम जगा में भी कर सकते हैं इसके अलावा आप काफी कम नीवेश के साथ भी काम शुरू कर सकते हैं इस काम में आपको केले के पतले टुकडे करके कुरकुरे होने तक्टी फ्राइक करना पड़ता है ध्यान रहे कि केले इसमें कच्चे ही हूँ, केले की चिप्स को जातर, साइड दश, स्नाक या एपिटाइजर की तरह परोसा जाता है इसमें मूल रूप से कच्चे केले को पकाया जाता है और नमकीन बनाकर परोसा जाता है आलो की चिप्स की तरह की केले के चिप्स को बनाने की प्रक्रिया लगबग एक जैसी है इसमें आप अलग-लग तरह की सामगरी और दूसरे स्वात की चीजे डाल कर इसके साथ experiment कर सकते हैं और अलगलग किस्मों के केले के चिप्स का उत्पादन कर सकते हैं उन्हें खा सकते हैं या बेज सकते हैं इसमें जड़ी पूटियां अलगलग तरह के मसाले, चीज, सीजनिंग शामिल है केले के चिप्स बिजनस के लिए budget आपको आसानी से ये मशीन 10-12,000 उपए के मिल जाएगी, अगर आप छोटे लेवल में इस काम को करना चाहते हैं तो आपके लिए 10-12,000 तक की मशीन सही रहेगी, लेकिन अगर आप इसे बड़े लेवल में करना चाहते हैं तो आपको मशीन के लिए 30-50,000 उपए खर्च करने पढ़ेंगे मशीन के साथ ही आपको चिप्स बनाने के लिए कच्छे सामान की ज़रूर पढ़ेगी अनुमान आपको ये सामान पांच हजार से लेकर साथ हजार तक असानी से मिल जाएगा अगर आप इसे अपने पास के होलसल मार्केट से लेंगे तो आपको इससे काफी पूररेंगे बनाना वेफर वेबसाइग लिए चगा किसी भी बिजनस को करने के लिए बिजनसमान को सही जगा की ज़रूरत होती है इसमें आपको केले की चिप्स बनाने बाली मशीन को रखने के लिए जाता चका चाहीं होगी इसके साथ ही अपने प्रोड़क्ट को बनाने के लिए कच्चा सामान और तयार किये गर चिप्स के लिए जरूरी जगा यानि कुल मिलाकर आपको 4000 से लेकर 5000 स्क्वार फीट की जगा की जरूर पड़ेगी जुससे आप असानी से इस काम को कर सकेगे आप चाहें तो अपने ही घर में इस काम को कर सकते हैं अगर आपके खर यांगर के आशपास इतना स्पेस है तो आपके लिए ये सबसे अच्छी बात है लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो आप रेंट या फिर लीस में कोई जगा ले सकते हैं बनाना वेफर बनाने के लिए कच्चा समान अगर आप ठीक ठाक लेवल में इस काम करना चाहते हैं तो आपको शुरू में पांट से साथ हजार उपे तक वेफर बनाने के लिए कच्चा समान मिल जाएगा इसके साथ ही आपको इसके लिए वैफर बनाने की मशीन और जगा की बीजार पढ़ेगी खच्चे समान के लिए आप केले, तरह-तरह के मसाले, तेल नमक जैसे बेसिक समान की ज़रूरत पढ़ेगी बनाना वैफर बनाने के लिए कुल खर्च जैसा कि हमने बताए कि आपको इस बिजनस में खर्च आपके प्रोडक्शन के आधार पर आएगा लेकिन एकनुमान के हिसाब से आप शुरू में 50 किलो केले के चिप्स बनाते हैं तो इस काम में कम से कम 120 दरजन खचे केलों की जरू आपको अम्मुमन एक हजार रुपए के आसपास मिल जाएंगे 50 किलो चिप्स को तलने के लिए 12-15 लीटर तेल और 70 किलो तेल के हिसाब से आपका 1050 रुपए का खड़ जाएगा आप चिप्स को बनाने के लिए मशीन के जरूर पड़ेगी और मशीन को चलाने के लिए आप 500 रुपए लग जाएंगे और अगर हिसाब लगाएं तो 50 किलो के लिए के चिप्स तयार करने में आपको 32 रुपए तक खर्च करना पड़ेगा इसके बाद चिप्स को पैक करने में 70 रुपए तक आपको खर्च करने पड़ेंगे और अगर आप ऑनलाइन या किसी किराना स बिजनस को सफल बनाने के लिए ग्राकों का चेहन करना पड़ेगा यानि आपको जानना होगा कि आपकी टागेट और इंस कौन है वैसे इस तरह के फूड बिजनस में आपको कम ग्राकों की दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता आजकल लोग खाने पीने के शौकीन है औ आपको इस बिजनस के लिए लाइसेंस के लिए आवेदन करना पड़ेगा और संबंदित अधिकारियों से पंजी करना होगा इसके लिए सबसे पहले आपको अपने बिजनस को आरुसी और के साथ जोड़ना पड़ेगा इसके लिए आप प्रॉपर राइटर्शिप फॉर् लाइसेंस हासिल कर सकेंगे और अपने बिजनस को MSM के साथ रोजिस्टर कराना ना भूलें बिजनस के लिए करमचारियों की भरती बनाना वैफर बिजनस में करमचारियों की न्यूपती इस बात पर निर्पर करेगी कि आप किस लेवल का बिजनस शुरू करना चाहते हैं या साथ ही एक करमचारी जो आपके प्रोड़क्ट की चेकिंग और पैकेचिंग की जिम्मेदारी संभालेगा आप जाहें तो इस काम के लिए महिला करमचारियों को भी न्यूक्त कर सकते हैं इसके लिए आपको दो ऐसी महिलाओं की ज़रूप पड़ेगी जो इस काम को आसानी से कर सकें साथ ही एक सप्लायर जो मार्केट में आपका सामान बेशने जा सके आप जाहें तो अपने वरकिंग एरिया के सामने छोटा सा स्टॉल या दुकान लगाकर अपने प्रोड़क्ट को बेच सकते हैं इससे आपकी सप्लाय का खर्च और समय भी बग जाएगा और असानी से समझाया जा सकता है और अगर आटोमेटिक यानि महंगी मशीन लेते हैं तो आपका काम और भी असानी से और फटाफट हो जाएगा आटोमेटिक मशीन से आपकी करमचारियों का वरकलोड भी कम होगा यानि अगर प्रोड़क्शन जादा हुआ तो आप जादा वे